Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं Planet Blue. आज की वीडियो में हम ब्लैक मूर के बारे में बात करने वाले हैं। ये ज़्यादा दिन तक कई लोगों के पास टिकती नहीं है, तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है मेरा टैंक और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास दो ब्लैक मूर थी। आपने मेरी पिछली वीडियोस में भी देखा होगा। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको स्क्रीन के बीचों बीच मेरे चैनल का लोगो नज़र आ रहा हो तो मुझे माफ़ करिएगा, ये मेरी गलती नहीं है, ये यूट्यूब की वजह से मेरी पिछली दो वीडियो में भी हो रखा है, तो शायद ये हट जाए और शायद अगर दिखे तो इसके लिए मुझे माफ़ करें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा ब्लैक मूर यहाँ पे ये वाला मेल है, क्योंकि मैंने इसे ब्रीड करते हुए भी देखा है। इसकी पहचान ये है कि इसके पंख शुरू से ही फटे हुए थे और ये वाइट धब्बे वाला जिसके बॉडी पे आपको छोटा सा वाइट स्पॉट दिख रहा होगा, ये मुझे नहीं पता मेल है कि फ़ीमेल। तो ये मेरे पास लगभग छः महीने से हैं और कई लोगों ने मुझे मैसेज में भी पूछा और कई लोग comment भी करते हैं कि मेरे पास ब्लैक मूर मैं लाया और महीने भर में ही मर गई या हफ्ते भर में मर गई। कई लोगों के comment थे कि उनकी ब्लैक मूर की आँखें निकल जाती हैं और उनकी आँखें धुंधली पड़ जाती हैं या फिर फंगस लग जाती है। तो सबसे पहली बात इसमें होता है पानी का पीएच लेवल, या फिर आप ज़्यादा दिन तक पानी को गंदा रखते हैं तो भी ऐसा होता है। आ, मेरे हिसाब से अगर आप आप 25 दिन के अंदर, 20 से 25 दिन पे आप अगर टैंक का फ़िल्टर साफ़ कर दें, जैसा कि मेरा यहाँ पर ये फ़िल्टर है, ऐसा फ़िल्टर है अगर आपका तो वो साफ़ कर दें, वरना आप स्पंज फ़िल्टर जो रखते हैं वो साफ़ कर दें। या फिर आप 30% पानी इसमें रख के, यानी कि 70% पानी आपको चेंज कर देना है और 30% पानी इसमें छोड़ना है हर 20 दिन पे। अगर आप ब्लैक मूर पालते हैं तो सबसे बड़ा राज, सबसे बड़ी ट्रिक ये है कि आप ब्लैक मूर के साथ कोई कार्प ना रखें। कोई कार्प में जैसे कि मिल्की कार्प हो गई या फिर बटरफ्लाई कोई जिसको हम बोलते हैं जैपनीज़ कोई, या फिर नॉर्मल कार्प आप ना रखें, क्योंकि वो एक उनका टाइम पीरियड ऐसा होता है जब उनकी बॉडी ग्रोथ करने लगती है, वो धीरे धीरे मैच्योर होने लगती हैं, तो उनमें एक अग्रेसिवपन आ जाता है। वो अपने जैसे कार्प के साथ तो रह लेती हैं, लेकिन जो उनसे कमज़ोर हैं जैसे कि ये ब्लैक मूर हो गई, तो इनमें उतनी रफ्तार नहीं होती। ये एक तरह से कहा जाए तो नाजुक पुतले होते हैं, तो इनके साथ आप कार्प ना रखें तो सही है। और जो मछलियाँ दूसरी मछलियों को नोचती हैं, जैसे कि टाइगर बार्ब हो गई या फिर रोज़ी बार्ब हो गई या फिर मौली हो गई, ऐसी मछलियों को भी ना रखें। मैंने अपनी गोल्ड के साथ डेनियस रखी हैं और कभी-कभी मैं इसमें रेड को छोड़ देता हूँ, क्योंकि जब बाउल साफ़ करता हूँ तो रेड को इसमें छोड़ने के बाद ये हफ्ते भर तक इसमें रहता है, कई बार बीस दिन तक रहता है। रेड मेरे बेटा फ़िश का नाम है। तो सबसे बड़ा तरीका यही है कि आप इसमें कोई कार्प की स्पीसीज़ ना रखें और वो मछलियाँ जो दूसरी मछलियों के पंख नोचती हैं, क्योंकि ये बहुत नाजुक है। ये देखिए, इसको इतना भी नहीं पता कि यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है और ये देखिए इसके पंख भी पहले से बहुत बढ़ गए हैं और जब मैं लाया था तब इसका साइज़ दो इंच था और अभी लगभग ये तीन से साढ़े तीन या चार इंच की हैं।